तोग जानते हैं greatest integer function केवल maximum integer part को बाहर करता है for example एगर 0 है तो 0 होगा 0.1 हो तो 0 होगा 0.2 हो तो भी क्या होगा 0 होगा और 0.99 हो तो भी क्या होगा 0 होगा इसका मतलब जो integer part है उसको बाहर करेगा अगर 1 हो जाए तो 1 हो जाएगा 1.2 हो जाए तो भी 1 होगा और 1.99 हो तो भी क्या होगा 1 होगा एक केवल integer part बाहर आएगा 2 हो तो 2 हो जाएगा अगर minus 0.1 हो तो इसके पहले बाहर integer कौन सा होगा minus 1 इसका मतलब इसको एक increase कर देंगे negative के साथ minus 0.99 हो तो भी क्या लिखेंगे minus 1 minus 1 हो तो minus 1 और minus 1.5 हो तो minus 2 हो जाएगा